नमस्कार दोस्तों, ssc adda 247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है और स्वागत है आज के आपके इस the 10 Minute Show में। अब आप सोचेंगे आज सर the 10 Minute Show, हाँ बिल्कुल आज the 10 Minute Show ही आज इकलौता क्लास है आपका और तो उसके लिए निश्चिंत रहेंगे। आज मैंने डिसीजन लिया कि भाई नंबर ओरिएंटेड, चूंकि Padma Awards बढ़ गए हैं और इसको हम लोग कवर नहीं किए हैं, तो इसलिए आज इस टॉपिक को कवर करना the 10 Minute Show में बेहद जरूरी था। और मैं लिख करके दे रहा हूं कि ये जो 10 मिनट का एक छोटा सा सेशन है ये भी आपको क्या करेगा, एक नंबर दिलवा के ही रहेगा, ऐसा मेरा पूर्ण विश्वास है आपके सेशन के लिए, इस आज के सेशन के लिए। तो शुरू करें आज का Padma Awards 2024। अगर हम लोग Padma Award की बात करें तो Padma Award के बारे में padma vibhushan, padma shri और पद्म भूषण, ये तीन प्रकार के होते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बड़े ध्यान से समझना कि भारत में गणतंत्र दिवस के अवसर पर 23 जनवरी, 23 नहीं यहां 23 जनवरी को पद्म घोषणा की गई, 23 जनवरी को इसकी घोषणा की गई और यह बताया गया कि भैया इस बार जो गणतंत्र दिवस 26 जनवरी होता है, ठीक है ना, वहां पे कुल 132 व्यक्तियों को Padma Award दिया गया, जिसमें से 5 padma vibhushan हैं, 17 पद्म भूषण हैं और 110 padma shri हैं। ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है ना। अब जरा आगे का पॉइंट समझना थियरी में। अब उसके बाद क्या हुआ, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, अभिनेता वैजयंती माला और चिरंजीवी, सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक बिंदेश्वर पाठक, सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम और प्रतिष्ठित पुरस्कारों में प्राप्तकर्ताओं में से एक हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये लाइन, भारत की पहली फीमेल मादा हाथी महावत पार्वती बरुआ को भी इस बार ये प्रतिष्ठित सम्मान दिया गया है। तो ये आपके पेपर में एक क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है ना। उसके अलावा आपको बताएं, पुरस्कार पाने वालों में से 30 महिलाएं थी जिन्होंने महिलाओं की उपलब्धियों के पहचान को बनाने में प्रतिबद्धता दर्शाया है। यह भी एक की पॉइंट बनेगा कि टोटल महिलाओं की, जैसे मान लो कुल तो 132 थी, वो आपको 5, 17 और 110 याद रहेगा, लेकिन अगर उसमें यह पूछ दे कि महिलाओं की संख्या कितनी थी तो यह आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है भाई, एकदम याद रखिएगा। अगला पॉइंट, अगर आपसे पूछ दे कि विदेशी एनआरआई, पीआईओ, ओआईसी श्रेणी के कितने व्यक्तियों को मिला, तो वो भी आपको बताना होगा 8 व्यक्तियों को। देखो the 10 Minute Show अपने आप में बहुत कंफाइंड मटेरियल लेके आता है, क्योंकि उसको पता है कि भाई ऐसे डेटा जब पूछे जाते हैं तो वो समस्या बनते हैं। खैर ओवरऑल अगर आ, हम लोग बात करें एनआरआई श्रेणी की, तो ये तो 8 लोगों को मिला है, ठीक है ना। अगला पॉइंट, नौ ऐसे पुरस्कार हैं जो मरणोपरांत दिए गए हैं, नौ ऐसे पुरस्कार हैं जो मरणोपरांत दिए गए हैं कि भाई उनकी मृत्यु के बाद दिए गए। ये डेटा कलेक्ट करते रहो, बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, कहीं इसको रखते रहो, ठीक है ना। अगला पॉइंट है, Padma Awards तीन कैटेगरी में दिए जाते हैं। वैसे जब Padma Awards की शुरुआत हुई थी तो तुम लोग को जानकारी के लिए बता दें, ये Padma Awards वन, टू और थ्री कहे जाते थे, ऐसे थे। आगे चल के 1955 में इनको padma vibhushan, पद्म भूषण और padma shri कहा गया। जब इनकी Padma Awards की शुरुआत हुई थी ना तो इनको कैटेगरी वन, कैटेगरी टू, कैटेगरी थ्री कहा जाता था। फिर 1955 में यह कहा गया कि ये padma vibhushan और ये है, ठीक है ना। अब जब जनरली अवार्ड्स अप्रैल महीने, मार्च या अप्रैल में दिए जाएंगे, अभी सिर्फ घोषणा हुई है, ये बात याद रखिएगा, अभी सिर्फ घोषणा हुई है कि इनको इनको दिया जाएगा, ये भी बात याद रखिएगा। अब padma vibhushan अवार्ड्स की बात करते हैं तो padma vibhushan अवार्ड्स वैजयंती माला बाली को कला के क्षेत्र से, कोनिडेला चिरंजीवी को, अब इनका पूरा नाम भी आपसे पूछ सकता है, ठीक है ना, कोनिडेला चिरंजीवी जो कि फिल्म इंडस्ट्री से हैं, कला के क्षेत्र से हैं, उनसे उनका दिया गया है। एम वेंकैया नायडू जी सार्वजनिक मामलों के लिए भूतपूर्व राष्ट्रपति को दिया गया है। बिंदेश्वर पाठक जी मरणोपरांत सामाजिक कार्य के लिए दिया गया है, सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक। और सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम जी कला। ये पांच वो लोग हैं जिनको की दिया गया है padma vibhushan, ठीक है। अच्छा, अब padma vibhushan की बात यही पांच लोगों को दिया गया है, ये आपको याद रखना होगा। इंपॉर्टेंट पहलू बनेगा कोनिडेला चिरंजीवी, क्योंकि आपको याद है चिरंजीवी, आप एग्जाम में ये सही भी करोगे लेकिन यहां पे मिस्टेक हो सकता है, ठीक है ना। और वैजयंती माला जी का नाम और पद्मा सुब्रमण्यम, ये पांच ही नाम, क्योंकि बाकी सत्रह और एक सौ दस लोगों का आपसे नाम नहीं पूछने वाला है, ठीक है ना। अब इसमें कौन कौन पूछेगा, सुश्री फातिमा बीबी, इनका अभी कुछ दिन पहले ही देहांत हुआ है, पहली महिला जज रही हैं, ये आपसे एक ये पूछ सकता है, निश्चित देख लेना ये आपसे। दूसरा इंपॉर्टेंट बनेंगे उन सत्रह लोगों में से मिथुन चक्रवर्ती, कला फिल्म के क्षेत्र से, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट बनेंगे। बाकी नाम है लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड कौन सा है वो भी मैं आपको बता रहा हूं। अगला पॉइंट देखेंगे। उसके बाद श्री राम नाइक जी, ये आपके आ, जानते हैं कि ये उत्तर प्रदेश राज्यपाल वगैरह भी रहे हैं, ये एक इंपॉर्टेंट बनेंगे। उसके अलावा श्री तोंगदान रिनपोछे जी, ये एक नाम इंपॉर्टेंट बनेंगे, ठीक है ना, ये एक नाम इंपॉर्टेंट बनेंगे। चार नाम मैंने अभी तक आपको बताया सत्रह में से। उसके अलावा सुश्री उषा उत्थुप जी, ये गायिका हैं, ये एक नाम इंपॉर्टेंट बनेंगे, ठीक है ना, उषा उत्थुप। क्यों मैं इनके पीछे अभी the 10 Minute Show में पूरा डिटेल नहीं करा पा रहा हूं, लेकिन इनके पीछे एक तर्क है, इस वजह से मैं इनको टिक कर रहा हूं। अब जैसे तीस महिलाओं में सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश और ये पहली महिला हवा, मैं कह रहा हूं यहां पे लिख दो इंपॉर्टेंट, दो हज़ार चौबीस के पेपर में इस पहली लाइन से एक क्वेश्चन रहेगा आपके पेपर में, मैं पूरे गारंटी के साथ कह रहा हूं, ये दो लाइन याद रखना, एक नंबर तुमको मिलेगा, ठीक है ना, एक नंबर तुमको मिलने वाला है, ठीक है।
और वो एक एक नंबर का ही जंग है, ठीक है। अगले पॉइंट पे आएंगे कि अगला पॉइंट क्या है और देखते हैं। अब जैसे बिहार के लड़के, अब बिहार वाले बच्चे क्या हैं, वो जाएंगे बिहार ट्रिपल एससी का एग्जाम देने, उनके लिए शांति देवी पासवान नाम इंपॉर्टेंट बनेगा। क्यों बनेगा सर? वो देखिए ना, मधुबनी पेंटर की वजह से। उड़ीसा का जो देने जाएगा उसके लिए चार्मी मुर्मू का नाम इंपॉर्टेंट बनेगा। इट डिपेंड करता है कि कौन कहां से है, किस जगह से है, यह भी एक इंपॉर्टेंट पहलू है। 40 साल बाद फिर आई ना, ना जो आपके Padma Awards के समय ये पारंपरिक बग्गी, ये बग्गी जो है जब भारत पाकिस्तान का बंटवारा हो रहा था तो हुआ कि ये बग्गी भारत को मिलेगी या पाकिस्तान को, तो पाकिस्तान के चांसलर ने कहा सिक्का उछाल लो, हेड टेल हो जाए, जिसके हिस्से में बग्गी गिरेगी वो मिल जाएगा। सिक्का उछाला गया तो ये पारंपरिक बग्गी भारत के हिस्से में आई। फिर उस समय से लगातार इसी बग्गी पे बैठ के देश के राष्ट्रपति आते थे। लास्ट टाइम उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी तक ज्ञानी जैल सिंह जी, जो कि पोस्टल अमेंडमेंट बिल के लिए बड़े फेमस है राजीव गांधी जी के समय, ये बैठ के आए थे। उसके बाद से बग्गी पे आने की परंपरा समाप्त हो चुकी थी, ठीक है ना। फिर उसके बाद क्या हुआ, 40 साल बाद फिर नजर आई पारंपरिक बग्गी। 1984 के बाद, 1984 के बाद सीधे 2024 में एम एन मैक्रॉन जी और द्रौपदी मुर्मू जी इस पे बैठ करके इस बार के क्या किए <clears throat> आपके आ, इस सेशन में, मतलब कि 26 जनवरी के महोत्सव में आए। उसके बाद इस गणतंत्र दिवस पर 100 वर्ष, अच्छा एक बात याद रखना, फ्रांस के 4 लोगों को इस बार पद्मश्री दिया गया है और फ्रांस के ही राष्ट्रपति भारत के इस बार चीफ गेस्ट थे, तो फ्रांस के वो चारों व्यक्ति आपको याद होने चाहिए, ठीक है ना, कि योग गुरु चार्लोट चेपिन, उसके अलावा आयुर्वेद चिकित्सक किरण व्यास और 87 वर्ष के पियरे सिल्वेन फेलियोजेटे और भारत विद फेडरिक नेग्रिट। तो ये चार नाम आपको पद्मश्री वाले सेक्शन से याद होना चाहिए, क्योंकि ये चारों मूल रूप से फ्रांसीसी हैं और इनको भारत सरकार ने इस बार पद 8 लोगों को दिया गया है, ठीक है ना। चलिए अगले पॉइंट पे जाएंगे। अब चला क्वेश्चन आंसर हो जाए। भारत के राष्ट्रपति को पद्म पुरस्कारों के नामों की सिफारिश करने के लिए कौन जिम्मेदार है? सर पद्म पुरस्कारों के नामों की सिफारिश करता है गृह मंत्रालय, ठीक है। अगला पॉइंट, भारत सरकार द्वारा पद्म पुरस्कार पहली बार किस वर्ष जारी किए गए थे? बताइएगा, पद्म पुरस्कार पहली वर्ष किस वर्ष जारी किए गए थे? हमेशा याद रखना लल्ला, उन्नीस सौ चौवन। लेकिन तब इनको पद्म पुरस्कार 1 2 3 के नाम से जाना जाता था। फिर ना 55 से जाकर के लल्ला 1955 से padma vibhushan, पद्मश्री और पद्म भूषण इनको कहा गया।
ये बात भी ध्यान रखना। अगला, padma vibhushan भारत का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार है। भारत रत्न पहला है जो इस बार बिहार के लाल को दिया गया, आपके कर्पूरी ठाकुर जी को। तो विभूषण का मतलब क्या होता है? विभूषण का मतलब होता है शानदार, ठीक है ना। padma vibhushan अति विशिष्ट असाधारण राष्ट्रीय सेवा के लिए दिया जाता है, ठीक है। पद्म भूषण असाधारण के लिए, देखो उसमें अति विशिष्ट असाधारण है, इसमें सिर्फ असाधारण है। और जो आ, आ, आपके padma shri है वो आपके अद्वितीय कार्यों के लिए दिया जाता है। थोड़ा सा डिफरेंस है इनमें। अब वो शब्दों का खेल है, सब ये बात जान लेना। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को पद्म पुरस्कारों के लिए नहीं माना जाता है? सर देखिए, पद्म पुरस्कार में कभी भी बिजनेस और एंड कॉमर्स नहीं आते हैं। चौथा न, सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार padma shri किस श्रेणी में असाधारण सेवा के लिए दिया जाता है? आप सोचो सर, padma shri इनमें से कोई भी श्रेणी रहे भाई, खेल हो, सामाजिक कार्य हो, साहित्य हो, शिक्षा हो, कला हो, दिया जाएगा। 2024 में कितने पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए थे? कितने? तो पद्म पुरस्कार प्रदान किए गए लल्ला टोटल 132, ठीक है। 2024 में किस श्रेणी में पुरस्कार विजेताओं की संख्या सबसे अधिक है? सर 5 और 17 और 110। तो सर इसका मतलब है कि padma shri, क्योंकि सर ये 110 है, ये ये 5 है और ये 17 है, तो भाई यहां पे एकदम क्लियर हो गया मुद्दा कि किस श्रेणी में, तो padma shri में। अगला, अच्छा ये ये बस ना आपको मेरा रटवाने का एक तरीका है कि किस तरीके से तुम रट जाओ, तुम्हारा नंबर मिल जाए आपको। <clears throat> 2024 पद्म पुरस्कार विजेताओं में कितनी महिलाएं हैं? देखो आपने पढ़ा तो है, कितनी महिलाएं हैं, तो महिलाएं हैं मेरे भाई 30। कितने विदेशियों को मिला है? 8। कितने विदेशी, कितने लोगों को मरणोपरांत मिला है, कितने फ्रांस के लोगों को मिला है, यही ना क्वेश्चन बनेगा। अब सोचो तुम्हारे लिए क्वेश्चन बनाने के लिए कितना सोचना पड़ता है कि क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है। मरणोपरांत कितने दिए गए हैं? सर मरणोपरांत 9 इस बार पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। कला में असाधारण सेवा के लिए किसे padma vibhushan, कला और padma vibhushan, देखिए सर मिला तो है कोनिडेला चिरंजीवी को padma vibhushan. कला के क्षेत्र में मिथुन चक्रवर्ती को भी मिला है, लेकिन क्या padma vibhushan नहीं, भूषण मिला है। और पूछ क्या रहा है? padma vibhushan. थोड़े से में मैटर गड़बड़ा जाएगा। अगला, सार्वजनिक मामलों में विशिष्ट सेवा के लिए पद्म भूषण से किसे सम्मानित किया गया है? padma vibhushan नहीं पूछा है, अब पद्म भूषण पूछा है। तो सार्वजनिक क्षेत्र में एम वेंकैया नायडू जी padma vibhushan, ठीक है ना, padma vibhushan, ठीक है, padma vibhushan होगा। सर वेंकैया नायडू जी को padma vibhushan दिया गया है, भूषण नहीं, ठीक है ना। यहां पे ऐसे कर लेना, विभूषण मिला है, याद रखना, वो प्रिंटिंग मिस्टेक है, ध्यान रखिएगा।
किसे, किस पद्मश्री पुरस्कार विजेता को पशु कल्याण में उनके कार्य के लिए मान्यता दी गई है? अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा है। पशु कल्याण के लिए आपको याद है ना, पार्वती बरुआ जी पहली भारतीय महिला महावत जिन्होंने मादा हाथी फीमेल एलिफेंट की महावत बनी है, तो उसमें पशु कल्याण ही है पार्वती बरुआ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, आप देख लेना आपके पेपर में। अगले पॉइंट पे आते हैं, कृषि विशेष रूप से जैविक खेती में उनके योगदान के लिए कृषि के लिए किसको दिया गया है? सर कृषि के लिए दिया गया है के चेल्लामल को। अगला पॉइंट, 2024 में किस राज्य में पद्म पुरस्कार विजेताओं की संख्या सबसे अधिक है? बताओ। अब सोचे होगे कि सर ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है। अरे एग्जामिनर अगर पेपर टफ करे लला ना तो कुछ भी बन सकता है। बताओ 2024 में किस राज्य में पद्म पुरस्कारों के लिए, तो सर इसका राइट आंसर होगा महाराष्ट्र से सबसे ज्यादा मिला है। ठीक है, 2024 में सबसे उम्रदराज पद्मश्री प्राप्तकर्ता कौन है? सबसे ज्यादा एज में पाया है गोपीनाथ सोएन ने, गोपीनाथ सोएन ने। अगला, किस पद्मश्री पुरस्कार विजेता को चिकित्सा विशेष रूप से आयुष पारंपरिक चिकित्सा क्षेत्र में उनके काम के लिए सम्मानित किया गया है? सर ये ऑप्शन हेमचंद माझी जी को। व्यापार और उद्योग में उनके योगदान के लिए padma vibhushan किसे मिला है? व्यापार और उद्योग में उनके योगदान के लिए सर ए ऑप्शन यंग ल्यू को। ठीक है, अलग से इन्हें दिया गया। अगला पॉइंट, निम्न में से किस कलाकार को 2024 में पद्म भूषण प्राप्त हुआ है? कलाकार सर वो मिथुन चक्रवर्ती, मिथुन दाजी। पद्म भूषण विभूषण चिरंजीवी जी को प्राप्त हुआ है। विभूषण और भूषण में अंतर समझे रहना। अगला, पद्मश्री पुरस्कार विजेता सत्यनारायण बलेरी किस राज्य से थे जिन्हें चावल की कृषि में उनके योगदान के लिए मान्यता मिली है? बताइएगा। तो चावल की कृषि में योगदान के लिए केरल से हैं सत्यनारायण बलेरी जी। ठीक है, 2024 में कितने पद्मश्री पुरस्कार विजेताओं को सामाजिक कार्य में, अब सोचो कितने पॉइंट से क्वेश्चन को घुमा सकता है। लगता है ना कि 10 क्वेश्चन पढ़ लिए, पद्म भूषण विभूषण 5 17 132 याद कर लिए, पार्वती बरुआ को याद कर लिया, एम वेंकैया नायडू, मिथुन चक्रवर्ती, चिरंजीवी, हो गया। अरे ऐसे हो गया। सरकारी नौकरी इतनी आसान होती तो सबको मिली हुई होती, सबको मिली हुई होती, कई लोग मोहल्ले से सरकारी में होते। पद्म भूषण पुरस्कार में किस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? पद्म भूषण इस बार सबसे ज्यादा दिया गया है कला में। ठीक है, 2024 में कितने व्यक्तियों को मरणोपरांत पद्म भूषण, अब टोटल नहीं पूछा है, टोटल पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री मिला के 9 लोगों को मिला है, लेकिन अगर सिर्फ पद्म भूषण की बात कर दे तो 4 लोगों को, सिर्फ पद्म भूषण की बात कर दे तो। अगला, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित गुरविंदर सिंह ने किस क्षेत्र में योगदान दिया जिन्हें उन्हें दिव्यांग व्यक्तियों के साथ उनके काम के लिए मान्यता मिली? सर ये दिए हैं सामाजिक कार्य, ये सामाजिक कार्य ही है। अगला पॉइंट, बिंदेश्वरी पाठक को मरणोपरांत किस कैटेगरी में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? सर 5 लोगों को पद्म विभूषण मिला है और बिंदेश्वरी पाठक जी सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक बिहार के हैं, सामाजिक कार्य के लिए दिया गया है। सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम को किस कैटेगरी में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है? सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम, सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम को कला के क्षेत्र में सम्मानित किया गया है। यह था आज का the 10 minute show.
Padma puraskar 2024। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको पढ़ के रखेंगे। 25 क्वेश्चन से ज्यादा प्रोबेबिलिटी नहीं बनती है आपके the 10 Minute Show की, अ, मतलब इन क्वेश्चंस की। तो मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है, अनुरोध है कि आप इसको करेंगे। और आज मैं सिर्फ यही एक टॉपिक ले रहा हूं। अब हमारी आपकी मुलाकात कल सुबह करंट अफेयर में होगी, लेकिन कल शाम मैं क्लास नहीं ले रहा हूं। आपको मैंने पहले ही बताया था कि मेरे एक मित्र के पिताजी का देहांत हो गया है। मैंने 2-4 दिन पहले उसमें गया था और कल मुझे उसमें और जाना है। तो मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तौल सकता है धन, धरती की तो क्या बिसात लग जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्योछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों में धर दूं। ऐसा कर्ण ने भगवान श्री कृष्ण से कहा था जब दुर्योधन के लिए, आ, दुर्योधन के मित्र कर्ण से भगवान श्री कृष्ण ने युद्ध न करने के लिए कहा था। तो मेरे भी मित्र के पिताजी का कुछ दिन पहले देहांत हुआ, मैं गया था, लेकिन मुझे कल फिर जाना है उसके यहाँ, और शायद आप भी कहेंगे यस सर जाना चाहिए। तो कल तो मैं एब्सेंट रहूंगा, मेरी अब आपसे मुलाकात परसों होगी, ठीक है ना। थैंक यू सो मच, जय हिंद जय भारत। कल का सुबह का करंट अफेयर रहेगा उसके बाद, ठीक है ना। थैंक यू सो मच। लेकिन कल शाम क्लास नहीं चलेगी मेरी, क्षमा करिएगा। जय हिंद जय भारत।